दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 27 ऐसे MCQs जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, छपेली लोक नृत्य संबंधित है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अगर आपको आंसर पता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। सही आंसर रहेगा हिमाचल प्रदेश से। छपेली लोक नृत्य संबंधित है हिमाचल प्रदेश से, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, टावर ऑफ साइलेंस कहाँ स्थित है? टावर ऑफ साइलेंस कहाँ स्थित है? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों पुणे में, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, दिए गए विकल्पों में से भारत की पहली स्वदेश निर्मित नाभिकीय हथियार सुसज्जित पनडुब्बी कौन सी है? तो राइट आंसर रहेगा I N S Arihant, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्त्री पुरुष में लिंग के आधार पर भेद न किए जाने को क्या कहते हैं? सही आंसर रहेगा जेंडर संवेदनशीलता। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कौन सा अधातु तरल रूप में पाया जाता है? तो कौन सा अधातु दोस्तों तरल रूप में पाया जाता है? सही आंसर रहेगा ब्रोमीन। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। देखिए, आप लोग चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये वाली PDF, सॉरी, सात सौ रुपये वाली PDF एक सौ अस्सी रुपये में आपको मिल जाएगी और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। बारकोड से पेमेंट करना है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे Message करके बारकोड भी ले सकते हैं। आपको वहीं पर पेमेंट करना है, PDF भी व्हाट्सएप पर ही मिल जाएगी। इसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। तीन फ्री PDF भी मिलेगी। करंट अफेयर 2024 की PDF कंप्लीट रहेगी, वो भी आप इसमें जरूर ले लीजिएगा। छठा क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 किस पर आधारित था? देखिए, छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्रिटिश भारत के प्रांतों के अधिवेशन का सिद्धांत। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर सात है, भारत सरकार ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का गठन किस वर्ष किया था? भारत सरकार ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का गठन किस वर्ष किया था? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों 1986 में। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत सरकार की प्रसिद्ध सार्वजनिक क्षेत्रक इकाई भेल का पूर्ण रूप क्या है? सही आंसर रहेगा दोस्तों भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, यानी कि राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन बी, ये आपको याद रखना है। नौवां क्वेश्चन है, पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? नौवां क्वेश्चन, इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों पंद्रह डिग्री, यानी कि क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर दोस्तों सही आंसर रहेगा चंद्रगुप्त ने, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा ऊर्जा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? सबसे ज्यादा ऊर्जा उत्पादन करने वाला देश मेरे प्यारे दोस्तों अमेरिका है। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? भारत और किस देश के बीच में दोस्तों? सही आंसर रहेगा भारत और नेपाल के बीच, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, ये आपको याद रखना है। मिशन इंद्रधनुष का संबंध किससे है? मिशन इंद्रधनुष का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा टीकाकरण से, यानी कि दोस्तों तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, रितु वर्मा का संबंध है। सही आंसर रहेगा दोस्तों पंडवानी शैली से। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर सी हो जाएगा। वेनेजुएला के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? सही आंसर रहेगा लानोज, यानी कि सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सोलहवां क्वेश्चन है, हैप्पी फेस स्पाइडर नामक मकड़ी कहाँ पाई जाती है? सही आंसर रहेगा हेवाइन आइलैंड्स, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कब शास्त्र व्यापार संधि आर्म्स ट्रेड ट्रीटी अस्तित्व में आई? सही आंसर रहेगा दिसंबर 2014। सत्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, उत्तर प्रदेश की सीमाएँ कितने राज्यों से मिलती है? उत्तर प्रदेश की सीमाएँ दोस्तों कितने राज्यों से मिलती है? सही आंसर रहेगा आठ राज्यों से, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राइन नदी किस घाटी से बहती है? सही आंसर रहेगा राइन नदी किस घाटी से बहती है, तो राइट आंसर is Buransh घाटी, यानी कि दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि कौन थे? चंदवरदाई, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? हिपोक्रेटस को, यानी कि किसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ पर है? लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ पर है? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कवरत्ती, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोदावरी नदी के, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, बीजिंग का पुराना नाम क्या है? बीजिंग का पुराना नाम क्या है? तो राइट आंसर रहेगा पेकिंग, यानी कि राइट आंसर रहेगा सी। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सोडियम क्लोराइड, यानी कि A is the right answer.
क्वेश्चन नंबर 26 है, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एक मई को, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। भारत में नमक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। सही आंसर रहेगा गुजरात, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए 27 में से आप लोगों ने सही कितने किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? ये एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, वीडियो को रेगुलर फॉलो करिए और Only Top Study App को भी जरूर Download कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिलती है सबसे कम प्राइस में और सभी एग्जाम्स की टेस्ट सीरीज यहाँ पर अवेलेबल है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Master PDF को नहीं लिया है तो ये हमारी Master PDF है जिसमें दस हज़ार क्वेश्चन आंसर्स का संग्रह है और ये मात्र वन एट्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएगी। इसमें सारे सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स का कलेक्शन है। इसमें करंट अफेयर भी मिलेगी, स्टैटिक जी के, कंप्यूटर, ये तीनों फ्री PDF मिलेगी वन एट्टी रुपीज़ के अंदर ही। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है और हमारे व्हाट्सअप नंबर पे इसका बारकोड भी मिल जाएगा। आप कैसे भी PDF ले सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।